आज के वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगी Wilkie Collins द्वारा लिखी कहानी अ terribly strange bed. कहानी है जब एक इंग्लिश मैन अपने दोस्त के साथ पेरिस में रहता है तो एक रात ऐसे ही मौज मस्ती के लिए वो लोग किसी गैम्बलिंग हाउस में जाना चाहते हैं, जहाँ पर ताश के पत्ते खेले जाते हैं, जुआ खेला जाता है। ये किसी फैंसी गैम्बलिंग हाउस में जाना नहीं चाहते क्योंकि वहाँ पे जा जा के ये बहुत उकता चुके हैं। इनका मन करता है कि यहीं आसपास के किसी छोटे से गैम्बलिंग हाउस में जाएं और ताश खेल के अपना मन बहलाएं। तो वहीं उन्हें पास में ही एक गैम्बलिंग हाउस दिखता है जो ज़्यादा फैंसी नहीं लग रहा था। ये वहाँ पर चले जाते हैं दोनों फ्रेंड्स ताश खेलने के लिए। जब ये अंदर जाते हैं तो इस इंग्लिश मैन को अंदर का नज़ारा बड़ा अजीब सा लगता है। सब लोग बिल्कुल चुपचाप बैठे थे, कोई कुछ नहीं बोल रहा था। यहाँ तक कि वो आदमी क्रूपियर जो ताश खिलाते हैं वो भी बिल्कुल बुझी सी आवाज़ में सबको ताश खिला रहा था। इन्हें वहाँ कुछ ठीक नहीं लगता, लेकिन ये क्योंकि वहाँ ताश खेलने आए थे तो ये ताश खेलना शुरू कर देते हैं। ये जो इंग्लिश मैन होता है ये वहाँ पर बाजी पे बाजी जीतने लगता है और बहुत जल्दी काफ़ी सारा पैसा जीत जाता है। इसका दोस्त इसे इशारा करता है कि अब हम काफ़ी पैसा जीत चुके हैं, अब हमें यहाँ से निकल लेना चाहिए, आज रात के लिए इतनी जीत काफ़ी है। लेकिन इंग्लिश मैन के मन में लालच आ गई होती है। वह ये सोचता है कि आज किस्मत उसका साथ दे रही है, क्यों ना इसे खूब पैसे बनाए जाएं। वहाँ के खड़े आसपास के लोग उसे खूब हूट कर रहे थे कि खूब जीतो और यहाँ जो ये गैम्बलिंग हाउस है इनको कंगाल कर दो बिल्कुल जीत जीत के। ब्रेक द बैंक कहते हैं उसे। तो बार बार वो हूट कर रहे थे कि break the bank, break the bank. इसका दोस्त जो इसे बार बार इंग्लिश मैन को वापस चलने को कह रहा था, तो इंग्लिश मैन इसे बहुत बुरी तरह डांटता है। उसका दोस्त उसे छोड़कर चला जाता है। इंग्लिश मैन जीतता चला जा रहा था। तभी अचानक उसके दो सिक्के ज़मीन पे गिर जाते हैं। तो पीछे से एक बूढ़ा आदमी आता है जिसने बड़े गंदे से कपड़े पहने थे, उसकी नाक पर बहुत चोट के निशान थे। वो उसको देता है कि लीजिए आपके ये दो सिक्के गिर गए हैं, और उससे बड़े अच्छे से बात करने लगता है। उससे कहता है कि उसने कभी ज़िंदगी में किसी को इतने रुपए जीतते नहीं देखे, आज तो इसे आखिरी बाजी तक खेलना चाहिए जब तक ये गैम्बलिंग हाउस कंगाल ना हो जाए। यह सुन के वह इंग्लिश मैन बड़ा उत्साहित हो जाता है और और बड़ी बोलियां लगाने लगता है। थोड़ी ही देर में क्रूपियर जो वह गेम खिला रहा था वो कह देता है कि अब हमारे पास पैसे नहीं हैं, और उस टेबल पे रखे सारे पैसे उस इंग्लिश मैन को मिल जाते हैं। इंग्लिश मैन बड़ा खुश हो जाता है कि उसने आज बहुत मोटी रकम जीती है।
पीछे जो वो बूढ़ा आदमी खड़ा होता है वो बताता है कि वो एक पुराना सोल्जर है, अपने ज़माने में वो सोल्जर रह चुका है और वो यहाँ अक्सर गेम खेलने आता है। वो उस आदमी से कहता है कि उसे अपने सारे पैसे अपने रुमाल में बांध लेने चाहिए क्योंकि यहाँ पर बैठे लोगों की नीयत ठीक नहीं है, इसे अपने पैसे संभाल के रखने चाहिए। वो इंग्लिशमैन अपनी हैंकी निकालता है और उसमें सारे पैसे बांध के अच्छे से पकड़ लेता है। वो बूढ़ा सोल्जर उससे कहता है कि तुमने इतने पैसे जीते हैं, तुम्हें सबको शैम्पेन पिलानी चाहिए। तो वो इंग्लिशमैन बड़ा खुश हो जाता है। वो कहता है हाँ हाँ मैं तुम लोग को ज़रूर शैम्पेन खिलाऊंगा पिलाऊंगा। और वहाँ शैम्पेन की बॉटल पे बॉटल खुलने लगती है। दो बॉटल्स वहाँ पे बैठे लोग भी सब मिलकर पी जाते हैं। तो ये जो ओल्ड मैन होता है ये उस इंग्लिश मैन से कहता है कि तुम्हें अपने पैसे इस तरह से बर्बाद नहीं करने चाहिए और अब तुम्हें शैम्पेन नहीं पीनी चाहिए क्योंकि अब रात हो रही है, तुम्हें वापस भी जाना है। और वो कहता है कि यहाँ पर एक जो लेडी रहती हैं इस हाउस में, वो कॉफ़ी बहुत अच्छी बनाती हैं, तो उसे उनकी हाथ की कॉफ़ी पीनी चाहिए। वो बूढ़ा सोल्जर कॉफ़ी के लिए ऑर्डर करता है और वहाँ बैठे जितने लोग होते हैं वो सब वहाँ से चले जाते हैं। बड़ी अच्छी सी दो कॉफ़ी वो लेडी सर्व करती है। ये इंग्लिशमैन और वो बूढ़ा सोल्जर दोनों मिलकर कॉफ़ी पीते हैं। बूढ़ा सोल्जर कहता है कि वो एक कैब ले ले और आराम से अपने घर चला जाए और अपने पैसे का ध्यान रखे क्योंकि कई लोगों की नज़र आज उस पर हो सकती है। इंग्लिशमैन सोचता है कि कॉफ़ी पी के उसका नशा उतर जाएगा, जिससे वो आराम से अपने घर चला जाएगा। लेकिन कॉफ़ी पी के उसकी हालत और ख़राब हो जाती है। उसे हर चीज़ ऊपर नीचे हिलती डुलती दिखाई देती है। यहाँ तक कि वो बूढ़ा सोल्जर की आवाज़ जो थी वो उसे ब्लर सुनाई देने लगती है और उसे दो दो तीन तीन बूढ़े सोल्जर्स दिखने लगते हैं। उसे अपनी हालत बिल्कुल भी ठीक नहीं लगती कि वो अकेले अपने घर इतने सारे पैसे लेके जा सकता है। सोल्जर उससे कहता है कि उसकी हालत बिल्कुल ठीक नहीं है और इतनी रात में अगर वो इतने पैसे लेके घर जाएगा तो कोई उसे लूट सकता है, उसका मर्डर भी हो सकता है। इसलिए वो उसकी बात माने। ऊपर बड़े अच्छे से रूम बने हुए हैं, ये जाकर वहीं पे आज रात उस रूम में गुजार ले। ये बूढ़ा सोल्जर बताता है कि वो कई रात ऐसे ही यहाँ गैम्बलिंग हाउस में सो चुका है। बूढ़ा सोल्जर और वो क्रूपियर जो गेम खिलाता था वो दोनों इस इंग्लिश मैन को लेकर ऊपर के तले पे चले जाते हैं। वहाँ बड़ा सुंदर सा एक रूम होता है जिसमें ठंडी ठंडी हवा आ रही थी और खिड़कियों से चांदनी आ रही थी। उस रूम में जाके इंग्लिश मैन को बड़ा अच्छा लगता है। नीचे की वो शराब की जो महक थी और जो भीड़ भाड़ थी उससे दूर यह रूम इसे बड़ा अच्छा लगता है। ये जाता है अंदर, अपना फेस धोता है, अपने कपड़े बद उतार के टांगता है और आराम से बेड पे लेट जाता है।
उस इंग्लिश मैन को थोड़ा डर तो लग रहा था कि वो इस अनजान कमरे में एक गैम्बलिंग हाउस में रुका हुआ है, लेकिन तब भी वो अपने आप को सेफ़ महसूस करता है कि बाहर की दुनिया जो थी या बाहर के लोग उसे लूट सकते थे, उससे तो सेफ़ वो अंदर ही है। वो अपना जो रुपये से भरा हुआ उसकी जो हैंकी थी वो अपने तकिए के नीचे रखता है और बेड पे आराम से लेट जाता है। लेकिन अब उसे लगने लगता है कि उसे तेज़ बुखार चढ़ रहा है। उसे अपनी तबीयत, वो होश में तो आ गया है, लेकिन उसे अपनी तबीयत अच्छी नहीं लग रही, उसे नींद नहीं आ रही। तो वह पूरा कमरा बड़े ध्यान से देखने लगता है। उस कमरे में क्या-क्या सामान रखे हैं, कैसी खिड़कियां हैं। फिर अचानक उसे डर लगता है, वो दरवाजे खिड़की सब कुछ लॉक कर लेता है अंदर से। उसे लगता है कि कहीं पैसेज में कोई चल रहा है। फिर वो आके लेट जाता है, लेकिन उसे नींद नहीं आती। उसके सिरहाने पर एक बड़ी सी पेंटिंग लगी थी जिसमें एक आदमी ऊपर की तरफ देख रहा है और उसने एक बड़ी सी टोपी पहनी हुई है। वो उस पेंटिंग को देखते देखते ना जाने क्या क्या सोचने लगता है। अपनी बचपन की बातें, बचपन में पढ़ी हुई किताबों के बारे में बहुत कुछ सोचता है। फिर अचानक से उसे कुछ गड़बड़ लगती है। वो देखता है कि जो पेंटिंग पीछे उसके सिरहाने पे टंगी थी उसकी टोपी गायब हो गई है। उसकी टोपी उसे दिख ही नहीं रही है। ये देख के वह चौंक के बैठ जाता है कि अरे, अभी तो इसने एक ऊंची सी टोपी पहनी थी जिसमें तीन फर लगे थे, एक हरे रंग का और दो लाल रंग के, लेकिन अब वो टोपी कहाँ चली गई। फिर ये देखता है कि उस पेंटिंग की आंखें भी किसी चीज़ से छुप गईं। तब उसकी समझ में आता है कि जो बेड जिस पर वो लेटा हुआ है उसका जो ऊपर का तला था वो बहुत तेज़ी से नीचे की तरफ आ रहा है। ये देख के वो बिल्कुल घबरा जाता है। उसे लग रहा था कि उसका शरीर हिल डुल नहीं पा रहा। उसे समझते देर नहीं लगती कि जो कॉफ़ी उसे नीचे पिलाई गई थी उसमें भारी मात्रा में ड्रग्स मिलाए गए थे। किसी तरह वो ज़मीन पर गिरता है और अपने घुटने के बल बैठ जाता है। तब वो देखता है कि ऊपर का जो पलंग का रूफ थी वो बड़ी तेज़ी से नीचे आ रही है और वह बहुत भारी लोहे की लग रही है। और थोड़ी ही देर में वो तकिए को दबाते हुए पूरे पलंग पर चिपक जाती है। अगर वह आदमी उस पर लेटा हुआ होता तो उसका बचना लगभग नामुमकिन था। वह समझ जाता है कि यह एक जाल है, उसे फंसाया गया है, उसकी मौत भी हो सकती है। अगर बाहर पैसेज में किसी को मालूम पड़ गया कि वो बच गया है तो शायद उसका मर्डर कर दिया जाए। उस इंग्लिश मैन ने बचपन में जिम्नास्टिक सीखा हुआ था। वो सोचता है कि किसी ना किसी तरह वह खिड़की खोलकर नीचे तो जा ही सकता है। वह बहुत आहिस्ते आहिस्ते से खिड़की खोलता है जिससे किसी को आवाज़ ना हो। फिर वो अपने रुपए की थैली को अपनी कमर में बांध लेता है। वह नीचे देखता है तो सोचता है कि अगर वह ऐसे ही कूद जाएगा तो उसे बहुत चोट आएगी। बगल में खिड़की के एक पानी का पाइप उतर रहा होता है। उस पाइप को पकड़ के वह धीरे धीरे नीचे उतरता है। जैसे ही यह सड़क पे पहुंचता है, ये बहुत तेज़ी से भागता है और वहीं पास में उसे पता था कि एक पुलिस स्टेशन है। वह उस पुलिस स्टेशन में चला जाता है। पुलिस स्टेशन जाके वह इंग्लिशमैन अपनी आप बीती बता रहा है, लेकिन वह ठीक से कुछ बोल नहीं पा रहा है। एक तो ड्रग का असर है, ऊपर से उसके संग इतना बड़ा हादसा हुआ है। बड़ी मुश्किल से वह पुलिस वाले को सारा हाल बताता है। पुलिस उसकी बातें बड़े ध्यान से सुनती है। कुछ दिनों पहले उस शहर में कुछ ऐसी हत्याएं हुई थीं जो बहुत ही संदिग्ध थीं, जिसमें उस गैम्बलिंग हाउस के पीछे बहती नदी में आदमियों की लाशें मिलती थीं और उनके पॉकेट में एक नोट लिखा रहता था कि गैम्बलिंग में वो बहुत सारे पैसे हार गए हैं, इसलिए वो आत्महत्या कर रहे हैं। पुलिस को शक हो जाता है कि कहीं ये गैम्बलिंग हाउस ही तो उन्हें दबा के मार नहीं देता था और उनकी लाशें इस तरह से नदी के पास फेंक दी जाती हों। पुलिस उस इंग्लिशमैन से कहता है कि वह छुप के रहे और पुलिस वहाँ जाकर उस गैम्बलिंग हाउस का मुआयना करेगी। रात में जब पुलिस उस गैम्बलिंग हाउस में पहुँचती है तो वहाँ दरवाज़ा खोलता है वो क्रूपियर और वो बूढ़ा सोल्जर। वो उससे कहते हैं कि यहाँ पे कोई इंग्लिशमैन नहीं रुका हुआ है, उसने तो बहुत सारे पैसे जीते थे और खेलते ही वो यहाँ से निकल गया था। इस पर पुलिस उनसे कहती है कि नहीं, उस इंग्लिशमैन को तुम लोग के कमरे में बहुत खटमल काट रहे थे, इसलिए वह खिड़की के रास्ते से भागकर पुलिस स्टेशन कंप्लेन करने आया है। हमें उसका रूम चेक करना है, कहीं उसमें सच में खटमल तो नहीं है। अब वो सोल्जर पुलिस को रोक नहीं पाता और पुलिस दनदनाते हुए उस कमरे में चली जाती है। तब तक जो कमरे का बेड था वो वापस अपनी उसी पोजीशन में होता है जैसे पहले था। पुलिस वहाँ पर सब कुछ चेक करती है, लेकिन उसे कुछ भी संदिग्ध मालूम नहीं होता। तब वह इंग्लिशमैन भी उनके साथ में था। वो उन पुलिस वालों से कहता है कि ये ज़मीन के ईंटें निकलवा के देखें, ज़रूर कुछ ना कुछ गड़बड़ ज़रूर है इस कमरे में। तब पुलिस के जो आदमी थे वो वहाँ ईंटा हटाना शुरू करते हैं। तब उन्हें एक लोहे का पाइप मिलता है जिसमें बहुत सारी ग्रीस लगी थी और वो पाइप पूरा छत तक जा रहा था और उसमें एक मशीनरी जैसी फिट थी जिसको घुमाने पे वो बेड का जो रूफ था वो नीचे आता था। यह देख के पुलिस सकते में आ जाती है और वहाँ मौजूद सारे लोग गिरफ़्तार कर लिए जाते हैं। वो औरत भी गिरफ़्तार कर ली जाती है जिसने वो ड्रग मिली कॉफ़ी उस इंग्लिशमैन को दी थी। सबके ऊपर केस चलता है और उन्हें लंबी सज़ा होती है। इस तरह उस इंग्लिशमैन की सूझबूझ से एक बहुत बड़ा गैम्बलिंग हाउस का भांडा फूट जाता है। अभी आप सुन रहे थे Wilkie Collins द्वारा लिखी अ terribly strange bed. कहानी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और ऐसे ही अन्य कहानियाँ सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye for now.